सेवंथ कोश्चिन में क्या बोला है में x अपान x स्क्वार प्लस 1 और x माइनस 1 है ठीक है तो इसमें आपकी फिप्थ फॉर्म देट इस a अपान x माइनस 1 प्लस bx प्लस c क्योंकि नीचे क्वाड्रेटिक फॉर्म है आपकी x स्क्वार प्लस 1 देखो आपको पहले दो चीज़ देखने है या तो यह स्प्रेटिंग ना में टम से स्वाम हो जाए या कोई identity लगके अगर स्प्रिट हो सकती है तो हमें स्प्रिट करना है अगर स्प्रिट नहीं हो सकती है टम मनलब यह क्वाड़िटी एक्वेशन है अगर स्प्रिट नहीं हो सकती है तो हमें स्प्रिट में लाना है ठीके जैसे कई बार एक कोईशन में था एक्वेशन में था एक्वेशन माइनस वन एक्वेशन माइनस वन को हम एक्वेशन माइनस वन कर सकते है तो आप पर वो तीन फैक्टर बन जाएंगे फिर नीचे, ठीके, तो अलग बे में करेंगे, इसमें नहीं स्प्लिट हो रही है, तो ये फॉर्म करेंगे, clear, अब इसके आगे कैसे, अगेन वही, LCM लिया, इधर, A इंटू X स्क्वार प्लस 1, प्लस BX प्लस C इंटू X माइनस 1, whole upon X minus 1 इंटू X स्क्वार प्लस 1, और यहां पे X अपॉन X स्क्वार प्लस 1, X माइनस 1, ठीके, अब उसके बार क्या रहेंगे, डिनॉम्नेटर कैंसल आउंट, X इक्वेल चुब अ इंटू X स्क्वार प्लस 1, प्लस BX प्लस C, इंटू X माइनस 1, ठीके अब यहां पर पहले देखो अब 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 अगर x a की value निखाल नहीं है तो यहां पर हम x की value 1 put कर दें तो क्या हो जाएगा यह पूरा zero हो जाएगा ठीके यह पूरा आपका zero हो जाएगा उससे a की value आ जाएगी तो पहले तो x equals to 1 कर दिया हमने 1 करने पर क्या जाएगा 1 equals to a into 1 square 1 plus 1 plus bx plus c यहीं b into 1 plus c into 1 minus 1 तो यह 0 हुआ 0 into something 0 so क्या बच्चा a into 2 so a आगे आपका half clear अब b और c हमें find करना है तो वहाँ पर हमें देखना पड़ेगा अब b कब zero हो सकता है जब x की value क्या हो जाए जीरो ठीक है तो b निकालने के लिए क्या करेंगे x equals to zero ठीक है यह वैसे हम लेट कर रहे हैं अपने पार्डिक सो x equals to zero लेट किया तो zero a की value हमें use करनी पड़ेगी हाफ क्योंकि यह वादा zero नहीं बन रहा है zero plus one plus b into zero plus c into zero minus one सो यहां पे क्या जाएगा zero equals to half into one हो गया plus b into zero zero बन गया c और यहां पे minus one यानि minus c बन जाएगा यह so minus half equals to minus c so therefore c equals to half यहां तक क्लियर हो गया a और भी आगया आपके अब c निकालने के लिए क्या करेंगे और c के लिए अब हमें क्या करना है या तो यह और भी को zero करेंगे पर अब zero किसी भी में में नहीं होगा यह वादा तो zero होई नहीं सकता ठीक है sorry c निकल गया नो बी के लिए बी के लिए क्या करेंगे अब c तो हमारा zero हो गए नहीं ठीक है तो c की value आ पास आ चुकी है और पूट कर देंगे और a की value जो आई है वो भी पूट कर देंगे तो अब x कोई भी value डाल दो suppose आप x की value 2 डाल रहे है ठीक है यह ध्याब रबने कि b 0 नहीं होना चाहिए ना इसके साथ ना इसमें तो 0 नहीं डाल सकते अदर्माइस b 0 हो जाएगा वन नहीं डाल सकते है तब भी 0 गोरा था आपका क्लियर तो इसने अपने 2 डाल दी x की value so 2 equals to a की value क्या हो गई half bracket 2 square plus 1 plus b into x x अबाना 2 plus c c की value आपका है निक लिए थी half और bracket के बाहर 2 minus 1 दूसरे bracket में so 2 equals to half 2 का square plus 1 5 plus 2b plus half into 1 clear so 2 equals to 5 by 2 plus 2b plus half अब 5 by 2 plus half कितना हो जाएगा 6 by 2 6 by 2 कितना हो गया 3 so 2 equals to 3 plus 2b 3 दर्शिफ्ट किया equals to 2b 1 equals to 2b minus 1 sorry so b equals to minus half तो abc आपके क्या क्या हो अब इसमें abc की value मिल गए या आप integrate करना है तो half half को हमने बाहर लिख लिए एक को ठीक है आपके value x और b की minus आपती तो half हमने बाहर ले लिए यहाँ पे भी minus x plus 1 upon x square plus 1 यहाँ था clear अब इसका integration क्या हो जाएगा हाफ बाहर है 1 upon x minus 1 का log log x minus 1 और x minus 1 का भी differentiation करना है वो डिवाइड करना है तो x minus 1 का differentiation 1 so upon में 1 आ गया clear यहाँ पे plus half इसको हमने अलग अलग तोड़ा विटा कैसे minus x upon x square plus 1 ठीक है dx plus 1 upon x square plus 1 dx अब इसको हमने अलग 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 करना है अब इसमें हम क्या करेंगे इसको हमने t let किया let x square plus 1 equals to t तो इसका differentiation क्या हो जाएगा 2x dx equals to dt so x dx देखो आपको यहाँ पे आ रहा है तो x dx क्या हो जाएगा dt by 2 ठीक है तो अब half बाहर आपका इसका integration minus dt by 2 ठीक है 2 हमना रहा हूँ बाहर क्या होगी यहाँ पे half again x square plus 1 हमारा क्या हो गया t ठीक है plus 1 by x square plus 1 में क्या करना है direct identity कौंसे identity 10 inverse x 1 upon x square plus 1 किसका हो तो यही 1 plus x square 10 inverse x का तो 10 inverse x हो गया आपका यहाँ पे ठीक है इसका integration हो गया यहाँ पे आपका half log x minus 1 चल रहा है plus now उसके बाद यह आपने bracket open किया और इसका 1 by t का integration क्या हो जाएगा log t ठीक है और यह bracket open किया तो minus 1 by 4 log t आगया और t में हम next step में value भी put कर देंगे plus half tan inverse x तो इसका final answer आपका क्या होने वाला है half log x minus 1 minus 1 by 4 log t की जगे क्या था मारा x square plus 1 plus half tan inverse x चाहे तो आप सब में से half common लेके भी show कर सकते हो ठीक है है